पिंक कुजीन व्लॉग में आपका स्वागत है और ये है फ्रेंस गाउं का बना हुआ गुगनी और लिट्टी जो कि बिलकुल देसी है ठेक देसी इसके साथ ये भाईया जी सर्फ करते हैं थोड़ा सा प्याज और भुना हुआ मिर्ची दो लिट्टी का नाम है पचीस मैं खड़ी हूं ये गाउं के बीचों बीच और ये गाउं के बार में मुझे बिलकुल भी नहीं पता जाते वक्त रास्ते में मुझे ये दिखा है और मैं यहां पर रुखने से खुद को रोक नहीं पाई और आईए और भी मैं यहां पर दिखाती हूं क्या-क्या मिल रहा है खाने के लिए यहां पे है समोशा लिट्टी और इधर है कुछ मिटाईयां जो कि जब भी आप गाउं में जाएंगे आपको यह सार्वी मिटाईय देखने को मिलेगी कहीं लe जाना है या किसी को देना ह प्रेंस देखने में बहुत ही बड़ियां लग रहा है एकदम देशी बना हुआ बहुत टेस्टी लग रहा है देखने में ये औरेंज वाली मिठाई और यहां देखिए कारीगर साहब जो है वो समुसा बना रहे हैं इतनी गर्मी में बिना पंखे के नीचे अगर आप कभी गाउं गए होंगे तो ये नजारा तो जरूर देखा होगा आपने पीपल का पेड़ उसके साथ धागाल पेटा हुआ बहुत सारा सिंदूर रोटी का लगाए हुए काफी बड़ा पेड़ है पुराना पेड़ लग रही है फ्रेंस ये है वो प्लेज जहां मैं आए हूँ देखिए जूम करके देखते हैं ये है जिल्ला परिशत दरियापूर सारन मैं तो पहले कभी नहीं यहां पे आए हूँ आप आए होंगे तो आप साइद ये जगह जानते होंगे और ये देखिए ये यहां के बच्चों का इंवेंशन खेलने का एक खिलोना बनाया है इन्होंने अरे अरे काइब काफी खुबसूरत लग रहा है अरे फ्रेंट्स ये लग रहा है सोली मूवी का टैंकी आप